हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक ऐसे कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में जिसकी मार्केट में एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है, जो आपको एक परफेक्ट एंट्री कंडीशन देता है विथ लोएस्ट स्टॉप लॉस। ये एक रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न है जो आपको मार्केट में एक रिवर्सल ट्रेड देता है जिसमें आपका स्टॉप लॉस बहुत छोटा हो जाता है। मैं हूं C A Rajat Rajoria, quant analyst at Angel One. Video शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। सो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम सभी जानते हैं जब सपोर्ट या रेजिस्टेंस पे प्राइस रिवर्स होगा तो जैसे रेजिस्टेंस से प्राइस रिवर्स होगा तो रेजिस्टेंस के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, तो स्टॉप लॉस बहुत छोटा हो जाता है। फिर उसके बाद हम एक डाउनवर्ड रैली एंटिसिपेट कर सकते हैं। वैसे ही सपोर्ट के पास अगर आपको ये पैटर्न देखने को मिलता है तो वहाँ पे अगर प्राइस रिवर्स होता है तो वहाँ पे सपोर्ट के नीचे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, वहाँ से आप एक अपवर्ड रैली मार्केट में देख सकते हैं। सो आज हम जिस कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करने वाले हैं वह है pin bar candle. इसे हम हैमर या शूटिंग स्टार भी बोलते हैं। यह चार्ट पे आपको एक पिन की तरह दिखती है, इसीलिए इसको हम पिन बार बोलते हैं। सो ये कैंडल एक पिन की तरह होती है जिसमें छोटी सी बॉडी होती है और एक लंबी टेल होती है। सो दो टाइप की pin bar candle होती हैं। एक होती है शूटिंग स्टार जिसमें आपको बॉडी नीचे देखने मिलेगी और ऊपर एक लंबी टेल देखने मिलेगी, मतलब अपर शेडो जो होती है वह बहुत लंबी होती है और रियल बॉडी बहुत ही छोटी होती है। वैसे ही सेकेंड टाइप की कैंडल होती है हैमर कैंडल। इस कैंडल में बॉडी छोटी एंड लोअर शेडो बहुत लंबी होती है, तो नीचे साइड में आपको इसमें टेल देखने को मिलती है और बॉडी इसमें ऊपर रहती है। सो, इस कैंडल की साइकोलॉजी को डिटेल में समझने से पहले दो बातें जानना बहुत ज़रूरी है। पहली, real body's colour doesn't matter. Real body जो होती है इसका कलर कुछ भी हो, रेड हो या ग्रीन हो, that doesn't matter. मायने ये रखती है कि जो टेल है ऊपर साइड है या टेल नीचे साइड है। सब अगर शूटिंग स्टार पैटर्न है जिसमें टेल ऊपर है बॉडी नीचे है तो ज़रूरी नहीं है उसका कलर ग्रीन हो या रेड हो, कोई भी कलर हो सकता है। बट इंपॉर्टेंट ये है शूटिंग स्टार और हैमर में डिफरेंस हम इसी बात से करते हैं कि शूटिंग स्टार में टेल ऊपर साइड में होती है जहां बॉडी नीचे होती है, और हैमर में टेल नीचे साइड में होती है और बॉडी ऊपर साइड में होती है। Second, be flexible with pattern identification. Patterns को कभी हमने बहुत ही एग्जैक्ट तरीके से आइडेंटिफाई करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हमें पैटर्न्स को रीड करते टाइम फ्लेक्सिबल होना चाहिए। हो सकता है आप शूटिंग स्टार पैटर्न में देखें नीचे साइड आपको एक छोटी सी नोज देखने को मिले, छोटी सी विक देखने मिले, आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। आपको देखना यह है ऊपर साइड में एक बड़ी टेल है कि नहीं। वैसे ही हैमर कैंडल में ऊपर साइड में आपको एक छोटी सी विक देखने मिले तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। मायने ये रखता है कि नीचे साइड में एक बड़ी टेल है कि नहीं और बॉडी छोटी है कि नहीं। सो आइए शूटिंग स्टार की साइकोलॉजी समझने की कोशिश करते हैं। तो ये आप सामने शूटिंग स्टार कैंडल देख पा रहे हैं, इसमें आप देख पा रहे हैं प्राइस ओपन हुआ एंड वहां से प्राइस ऊपर जाने की कोशिश की होगी प्राइस ने, बट वहां से इतना सेलिंग प्रेशर आया कि अल्टीमेटली हाई टच करके प्राइस नीचे आया, अल्टीमेटली ओपन के लगभग पास में ही क्लोज हुआ। तो ये हमें दर्शाता है कि किस तरीके का सेलिंग प्रेशर हमें देखने मिला इस टाइम फ्रेम में। शूटिंग स्टार कैंडल की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है जब तीन चीजें आपको साथ में देखने मिलती हैं। पहला, प्राइस अप ट्रेंड में होना चाहिए, मतलब प्राइस लगातार ऊपर जाते जा रहा है। सेकंड, प्राइस रेजिस्टेंस के पास ट्रेड कर रहा है, प्राइस जो है ऊपर तो जा रहा है अप ट्रेंड में, बट रेजिस्टेंस के पास प्राइस आ चुका है। तीसरा, आर एस आई ओवरबॉट हो चुका है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि आर एस आई इंडिकेटर को कैसे यूज कर सकते हैं, तो आर एस आई सत्तर के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो ये हमें दर्शाता है कि आर एस आई भी ओवरबॉट हो चुका है। सो, जब ये तीन कंडीशन आपको शूटिंग स्टार पैटर्न के साथ देखने को मिलती हैं तो बहुत ही बढ़िया एंट्री निकल के आती है। तो आइए चार्ट में एग्जांपल के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसा कि आप इंस्टा ट्रेड स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, प्राइस अप ट्रेंड में है, लगातार ऊपर चले जा रहा है। ऊपर आप देख पा रहे हैं एक रेजिस्टेंस लेवल है जिसके पास प्राइस पहुंचता है। आर एस आई पे अगर आप नजर डालते हैं तो आर एस आई भी ओवरबॉट जोन में ट्रेड कर रहा है, सत्तर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे आपको अगर एक शूटिंग स्टार पैटर्न देखने को मिलता है तो ये बहुत ही बढ़िया सिग्नल है कि आर एस आई बता रहा है कि प्राइस थक चुका है, वहां से रिवर्स होने के चांसेस हो सकते हैं और रेजिस्टेंस पे प्राइस आ चुका है, मतलब कि रेजिस्टेंस भी कोशिश करेगा प्राइस को नीचे धकेलने का। और शूटिंग स्टार पैटर्न इस बात पे मोहर लगाएगा कि आपकी एक राइट एंट्री कंडीशन स्टेब्लिश हो चुकी है। आप शूटिंग स्टार पैटर्न को देखते ही एक शॉर्ट एंट्री प्लान कर सकते हैं नेक्स्ट कैंडल में, या पुट ऑप्शन बाय करके आप इस ट्रेड को ट्रेड कर सकते हैं। वैसे ही हैमर कैंडल के साथ भी तीन कंडीशन मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया एंट्री निकल के आ सकती है। पहली, प्राइस डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। सेकंड, प्राइस सपोर्ट के पास ट्रेड होना चाहिए। तीसरा, प्राइस आर एस आई level अगर आप देखें तो R S I oversold zone में होना चाहिए, मतलब तीस के नीचे होना चाहिए। सो, इन तीन कंडीशन के साथ आपको हैमर कैंडल देखने को मिलती है अगर चार्ट में, तो एक बहुत ही बढ़िया बुलिश एंट्री आप प्लान कर सकते हैं। सो, आप इंस्टा ट्रेड स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि प्राइस डाउन ट्रेंड में है, प्राइस लगातार नीचे चले आ रहा है, नीचे एक सपोर्ट लेवल है और आर एस आई हमें दिखा रहा है कि प्राइस ओवरसोल्ड जोन में, मतलब तीस के नीचे पहुंच चुका है। यहाँ पे अगर एक हैमर कैंडल फॉर्म हो जाता है तो हमें ये सिग्नल मिल जाता है कि प्राइस इस लेवल पर सपोर्ट लेगा और ऊपर के डायरेक्शन में जाना चालू करेगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हैमर कैंडल फॉर्म होते ही अगर आप यहाँ पे कॉल ऑप्शन बाय करके एक एंट्री ले लेते तो आप इस ट्रेड में प्रॉफिट जनरेट कर सकते थे। सो ये था वीडियो pin bar candle के बारे में। सो हमने जाना कि pin bar candle को आप चार्ट पे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और तीन कंडीशन डिस्कस की जिसके साथ pin bar candle अगर फॉर्म होती है तो एक बहुत ही बढ़िया बाय या सेल एंट्री आपको मार्केट में मिल सकती है। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें एंड चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.